हे गाइस, कैसे हो आप सब? मैं हूं नरेंद्र, मेरे चैनल TechGuru Narendra में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज एक मैं gaming laptop unboxing के लिए लेकर आया हूं। ये हाइब्रिड है। बहुत से लोगों का डिमांड होता है हाइब्रिड लैपटॉप, gaming laptop जो है, क्योंकि उसमें डेटा स्टोरेज के लिए ज़्यादा स्पेस मिल जाता है। और साथ में Video में ये भी बताऊंगा कि आप इसमें क्या क्या यूज़ कर सकते हो, क्या क्या नहीं। और इसमें दोस्तों अगर देखेंगे तो gaming laptop हो या चाहे हैवी ग्राफिक यूज़ हो, डिज़ाइनिंग वगैरह के लिए हो, दोनों सेम ही होता है, क्योंकि दोनों सेम में ही ग्राफिक ज़्यादा रिक्वायरमेंट होता है। तो इसी तो दोस्तों चलिए Video अनबॉक्सिंग करके आपको दिखाता हूँ। अगर आप मेरे चैनल में नए हो तो मेरे चैनल पे अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए। मैं लैपटॉप अनबॉक्सिंग की Video इसी तरह से ढेर सारे Video लेके आते रहता हूँ, सॉफ्टवेयर हार्डवेयर की Video लेके आते रहता हूँ, उसका बेनिफिट आपको जरूर मिलेगा। तो आते जाते चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। चलिए Video शुरू करते हैं।
तो दोस्तों ये रहा वो लैपटॉप जिसका अनबॉक्सिंग करके आपको मैं Video दिखा रहा हूँ। ये एचपी का लैपटॉप है। यहाँ पे देखिए माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का स्टिकर लगा हुआ है और नीचे इंटेल का स्टिकर लगा हुआ है, यानी कि इसमें माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस है और ये इंटेल का प्रोसेसर है। वैसे आपको बताया है मैंने कि ये gaming laptop है, तो gaming laptop में मैक्सिमम आप देखेंगे तो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस नहीं आता है, कोई कोई लैपटॉप में आ जाता है। इसका ये रहा एडाप्टर जो कि काफ़ी हैवी दिख रहा है, वज़न दिख रहा है इसका, और ये 150 वाट का है, तो काफ़ी हैवी है और फास्ट चार्जर है ये। और वैसे भी हैवी लैपटॉप जो होते हैं गेमिंग के, जो हैवी ग्राफिक वगैरह होते हैं, उसमें आपको उसके जो चार्जर है थोड़ा हैवी मिलते हैं। और ये रहा इसका लुक। लुक देखेंगे तो एचपी के कुछ ढेर मॉडल इसी तरह से सेम लुक में आए हुए हैं hp pavilion में, क्योंकि hp pavilion देखेंगे, अभी मैं आपको जो ये लैपटॉप दिखा रहा हूँ ये हाइब्रिड लैपटॉप है और इसी सेम लुक में आपको five one two G B S S D वाले भी लैपटॉप मिल जाएंगे, वन टी बी हार्ड डिस्क वाले भी पहले आए हुए थे। तो लुक उसका डिज़ाइन वगैरह सेम लुक इसी तरह से है। उसके जो कॉन्फ़िगरेशन होते हैं, उसके जो मॉडल नंबर होते हैं वो चेंज हो जाते हैं। बैक साइड में आप देखिए दो दो फ़ैन यहाँ पे लगे हुए हैं। दो दो फ़ैन जो होते हैं gaming laptop में आजकल आते ही हैं, क्योंकि जब भी आप हैवी गेमिंग या हैवी ग्राफिक यूज़ करते हो तो स्पीड लैपटॉप के ऊपर लोड पड़ता है, जिसकी वजह से वो प्रोसेसर जो हीट होता है वो बाहर निकालता है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको दिख रहा है, यहाँ से उसके सीपीयू फैन का जो है आउट होने के लिए जो हीटसिंक है उसका वो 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 यहाँ से बना हुआ है स्पेस, यहाँ से बाहर निकलने के लिए। और ये बेनिफिट, इसका फ़ायदा ये है कि लैपटॉप जब भी आप सीधा रखेंगे तो बैक साइड से इसके जो भी हीटिंग है वो बाहर निकलते रहेंगे, वेंटिलेशन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। और नीचे, क्योंकि नीचे से उतना फास्ट नहीं निकल पाता, यहाँ से बैक साइड से ही ज़्यादा निकलता है। यहाँ पे देखिए चारों साइड में रबर लगे हुए हैं। ये रबर इसीलिए रहते हैं कि अगर आप टेबल वगैरह पर रख के लैपटॉप यूज़ करें तो जो बैक साइड में भी आपने देखा स्पेस लगा हुआ था, जगह जब के होल था, वो आपका वहाँ से जो वेंटिलेशन वहाँ पे एयर पास होता है तो आपका लैपटॉप और भी स्मूथ चलता है, हीट नहीं होता है। और ये रहा फ्रंट का लुक। फ्रंट का लुक मैंने जैसे आपको बताया कि आपने शायद से इसके पहले भी इस तरह से लुक जो है लैपटॉप के देखे होंगे एचपी के, और नए लैपटॉप में भी जो आ रहे हैं उसी तरह से। यहाँ पे देखिए आपको one forty four hertz refresh rate दिख रहा है, प्रोसेसर यहाँ पे इंटेल का स्टिकर दिख रहा है, और यहाँ पे देखिए एनवीडिया का भी स्टिकर दिख रहा है, ms office का भी है। तो ये सारी चीज़ें मैं अंदर आपको दिखाऊंगा कि कितने जीबी है, आई फाइव है, आई थ्री क्या क्या है, सारी चीज़ें मैं आपको अंदर दिखाने वाला हूँ।
और यहाँ पे देखिए लुक इसका डिज़ाइन थोड़ा कटा हुआ रहता है और इसमें बैकलिट कीबोर्ड के साथ में है। इसकी कीबोर्ड कुछ के अपने मॉडल अगर देखे होंगे तो उसके ग्रीन कीबोर्ड आते हैं, इसके जो है सेम लुक में ग्रीन कीबोर्ड का भी मैंने अनबॉक्सिंग डाला था। और ये है जो इसका आपको देखे ये पर्पल कलर का दिख रहा है। और यहाँ पे ये हिंजेस है, यहाँ पे हिंजेस इसके छोटे बनाए हुए हैं। तो बहुत से लोग कमेंट भी ऐसा करके पूछते हैं कि कहीं ये टूट ना जाए और ये हिंजेस इसके थोड़े अजीब लगते हैं, तो इसमें टूटता नहीं इतना जल्दी, हिंजेस में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे अगर पोर्ट की आप बात करेंगे तो इसमें आपको जो है USB port, HDMI port और जो है मेमोरी कार्ड का जो एचडी स्लॉट होता है उसका पोर्ट आपको मिल जाता है। और लेफ़्ट साइड में आप देखेंगे तो लेफ़्ट साइड में भी आपको ऑडियो जैक का पोर्ट है और जो है यूएसबी पोर्ट दिया हुआ है। तो इसमें आपको पावर का, ऑडियो जैक का, USB port, HDMI port, ये सारे पोर्ट आपको मिल जाते हैं। डिस्प्ले का आपका ये देखिए थिकनेस देखिए तो ज़्यादा मोटा नहीं है, बट gaming laptop है तो थोड़ा हैवी होता है। तो यहाँ पे आपको देखिए मैंने हिंजेस से आपको बताया था कि लोग बोलते हैं टूट ना जाए, यहाँ पे हिंजेस प्रॉपर है इसका, जितना लैपटॉप आप नीचे करेंगे उतना ही जाएगा, ज़्यादा हैवी नीचे घिसक के नहीं जाएगा। इसके लिए आपको हिंजेस से भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और एचपी है, ब्रांड अच्छा है, तो आपको इस तरह से हिंजेस बना के देगी कि आपका जल्दी वो डैमेज ना हो। डैमेज जब भी होता है तो जो लैपटॉप यूज़र उनकी गलती से ही होता है, गलती से प्रेस हो गया, गलती से उन्होंने फास्ट बंद कर दिया, ढेर सारे रीज़न हो जाते हैं। और नहीं तो अगर आप नॉर्मली यूज़ करेंगे तो हिंजेस में प्रॉब्लम नहीं आता है, क्योंकि जब ये लोग हिंजेस बनाते हैं तो उसको कई बार ये लोग बंद करके चालू करके उसको टेस्ट पे रखते हैं। वो टेस्ट पे रखने के बाद में फिर उसके आगे वो लेके लेके जाते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको लैपटॉप को सेटअप कर रहा हूँ। सेटअप का Video कैसे करते हैं मैंने डाल के ऑलरेडी रखा हुआ है, आप जाके वहाँ पे देख सकते हो। बहुत ही ईजी होता है, सिर्फ आपका नेम वगैरह पूछता है, कीबोर्ड इंग्लिश इंडिया और नेक्स्ट नेक्स्ट ही करना रहता है और आपका पूरा स्टार्ट हो जाता है। टच पैड की क्वालिटी अच्छा है, बिल्ड क्वालिटी इसका काफ़ी हैवी है, तो लैपटॉप की बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छा है। बिल्ड क्वालिटी में कोई भी दिक्कत नहीं है, मैंने चारों तरफ से प्रेस करके देख लिया हुआ है, बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छा है। दूसरे लैपटॉप के जैसे इसमें भी आपको ब्लूटूथ, वाईफाई और एंटीवायरस, माइक्रोसॉफ्ट डिफेंडर, सिक्योरिटी और बैटरी बैकअप देखेंगे तो battery backup up to eight hours के आसपास आपको मिल जाएगा। अगर आप मल्टीटास्किंग करते हो तो मल्टीटास्किंग में बैटरी बैकअप थोड़ा कम मिलता है, क्योंकि जितने ढेर सारे फोल्डर आप ओपन करेंगे उतने ढेर आपका बैटरी ज़्यादा कंज्यूम करती है। इसलिए आप मैक्सिमम कोशिश करो कि ज़्यादा फोल्डर ओपन करके ना यूज़ करो। यहाँ पे प्रोसेसर देखो आपको दिख रहा है आई फाइव इलेवन जेन है, ये ये gaming laptop है, आई फाइव इलेवन जेन है। इसमें जो कोर है चार दिया हुआ है, जो थ्रेड है वो आठ दिया हुआ है। तो i five eleven gen gaming laptop है और इसमें जो है कोर चार है, थ्रेड आठ दिया हुआ है। और इसके बाद में इसमें रैम रैम इसमें जो है एट जी बी का रैम आया हुआ है, वो आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए एट जी बी रैम है इसमें। और यहाँ पे देखिए दो स्लॉट दिया हुआ है, दो स्लॉट में एक स्लॉट में एट जी बी रैम लगा हुआ है और दूसरा वाला स्लॉट जो है फ्री है, यानी कि इसमें आप जो है three two double zero M H का एक और एट जी बी का रैम लगा सकते हो। इसमें आप रैम और एक अपग्रेड कर सकते हो। ऐसे यहाँ पे हार्ड डिस्क एस एस डी की बात करेंगे तो यहाँ पे देखिए इसमें one T B hard disk दिया हुआ है।
One T B hard disk मैंने पहले ही बताया था कि ये हाइब्रिड लैपटॉप है तो one T B hard disk दिया हुआ है और इसमें जो है two fifty six G B S S D दिया हुआ है। इसका बेनिफिट ये है आपका जो two fifty six G B S S D है वो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम हो जाएगा। जो हार्ड डिस्क है उसमें आप डेटा वगैरह सेव करके रख सकते हो और आपका कभी भी अगर हार्ड डिस्क प्रॉब्लम देता है तो जो हार्ड डिस्क होता है उसका डेटा आप रिकवर कर सकते हो। एस एस डी का डेटा बहुत से लोग कंप्लेन कर रहे हैं कि रिकवर नहीं हो पा रहा है। और यहाँ पे इंटेल आयरिस एक्सी का भी आपको ग्राफिक मिलता है और इसमें एनवीडिया का है G T X one six five zero four G B का ग्राफिक कार्ड दिया हुआ है। यहाँ पे देखिए Nvidia GeForce G T X one six five zero का फोर जी बी ग्राफिक कार्ड दिया हुआ है। अब इसमें heavy gaming, heavy graphic use, word और जो है ऑटो कैड और three D max, Adobe Premiere, photo coding वगैरह हो गया। और आपको नॉर्मली जो है जी टी वगैरह लोग पूछते रहते हैं गेमिंग कर सकते हैं कि नहीं है, फ्री फायर वगैरह, ये सब गेमिंग भी आप इसमें कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा क्योंकि इसमें फोर जी बी ग्राफिक कार्ड है, आई फाइव इलेवन जेन है, तो लैपटॉप जो है काफ़ी बेस्ट है। और इसमें जो है दोस्तों इसका जो स्क्रीन है, स्क्रीन की इसमें फुल एच डी जो है दिया हुआ है, आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ कैसे देखते हैं। यहाँ पे देखिए फुल एच डी दिख रहा है वन जीरो एट जीरो। और रिफ्रेश रेट जो इंपॉर्टेंट होता है मैंने आपको बताया था वो वन फोर्टी फोर हार्ट्स से दिया हुआ है रिफ्रेश रेट, क्योंकि रिफ्रेश जब भी आप गेमिंग वगैरह करते हो, एडिटिंग करते हो ना, तो रिफ्रेश रेट का बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्क होता है, तो इसमें रिफ्रेश रेट काफ़ी अच्छा दिया हुआ है। तो दोस्तों सब मिला के लैपटॉप काफ़ी अच्छा है। इसका जो है मॉडल नंबर, इसका जो डिटेल है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, लिंक वगैरह दे दूंगा, वहां से आप जाके चेक कर सकते हो। इसको मैं एक बार आपको रिबूट करके दिखा देता हूं कि ये लैपटॉप कितने टाइम में रिबूट होता है, क्योंकि दोस्तों मैं जितने भी लैपटॉप अनबॉक्सिंग करता हूँ सारे के सारे लैपटॉप में आप लोगों के ही कहने पे सब अभी मैं रिबूट करके दिखा देता हूँ कि आपको लैपटॉप का स्पीड भी मालूम पड़ जाएगा। पहले मैं इसका शॉर्ट Video डालता था, लेकिन अभी अनबॉक्सिंग करने के टाइम पे ही मैं रिबूट करके दिखा देता हूँ कि कितने टाइम में ये रिबूट होता है, तो आपको भी अंदाज़ा हो जाता है कि ये नया लैपटॉप है तो कितने सेकेंड में ये रिस्टार्ट होकर ऑन होता है। कोई कोई चालीस सेकेंड, पैंतालीस सेकेंड, पचास सेकेंड इस तरह से टाइम लेता है। दोस्तों कभी भी आप देखेंगे लैपटॉप आप टर्न ऑफ करके ऑन करेंगे तो रिबूट जो है स्टार्ट बहुत फास्ट होता है, लेकिन अगर वही लैपटॉप को आप रिबूट करते हो, रीस्टार्ट करते हो तो थोड़ा टाइम लगता है। तो दोस्तों आपने कॉन्फ़िगरेशन देख लिया, आई फाइव इलेवन जेन है, एट जी बी रैम है, five one two G two fifty six G B S S D, one terabyte hard drive है, फोर जी बी ग्राफिक कार्ड है, फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच का लैपटॉप है, फुल लैपटॉप है, बैकलिट कीबोर्ड साथ में स्पीकर वगैरह सब इसमें ऊपर दिया हुआ है, वेंटिलेशन के लिए काफ़ी अच्छा स्पेस बनाया हुआ है। तो अगर आपको बाय करना है आप बाय कर सकते हो, और अगर आपका कुछ क्वेरीज भी रहेगा तो आप मुझे कमेंट करो, करोगे तो मैं उसका रिप्लाई दूंगा। यहाँ पे देखिए फिफ्टी थ्री सेकंड में ये रिस्टार्ट हो गया है, तो उतना ठीक है, कोई ज़्यादा टाइम नहीं लिया है, तो 53 सेकंड में स्टार्ट हुआ है। फिर भी अगर आपका कुछ क्वेरीज है आप मुझे कमेंट करो। कमेंट में कभी भी आप देखेंगे दोस्तों जो भी कमेंट करता है, कोई स्किप हुआ है यूट्यूब की तरफ से तो नहीं, तो मैं सारे कमेंट का आंसर ज़रूर देता हूँ और आप लोगों को जितना मुझे नॉलेज है मैं प्रॉपर गाइड करने की कोशिश करता हूँ। इसलिए आपका भी कुछ क्वेरीज है आप मुझे कमेंट करना, बाकी डिटेल लैपटॉप का मैं अंदर दे दूंगा। इसका जो वेट है, gaming laptop है तो हैवी ग्राफिक वगैरह है, तो ये आपको टू पॉइंट टू के जी के आसपास इसका वेट मिलेगा। तो दोस्तों जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, बेल आइकॉन पर क्लिक कर देना। मिलेंगे नेक्स्ट Video में, इसी तरह Video देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मिलेंगे नेक्स्ट Video में। Thanks for watching. जय हिंद।